Hello everyone, welcome to learning book. Learning book पे आप सभी का स्वागत है। Learningbook के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 17 और 18 मार्च 2021 से संबंधित करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। अपना करंट अफेयर थोड़ा पीछे चल रहा है, उसका रीज़न ये है कि अभी तक मैं नवंबर माह से लेके मार्च तक के जो करंट अफेयर इंपॉर्टेंट हैं यूपी PCS के लिए, यानी यूपी PCS या फिर किसी भी स्टेट PCS के लिए, और उत्तर प्रदेश में जो आरओ एआरओ का एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए मैं क्वेश्चंस को अलग कर रहा था। अभी वो सारे क्वेश्चंस अलग हो चुके हैं, फिर उन्हें रेडी करने के लिए उनका टाइपिंग होना है, तो अब टाइपिंग का काम वो हो जाएगा। तो अब रेगुलर बेसिस पे आपके इधर क्वेश्चन आएंगे और फिर अब शुरू किया जाएगा हम लोग साथ ही साथ एक और सीरीज़ करंट अफेयर से रिलेटेड, जिसमें कि नवंबर माह से लेके पूरे मार्च तक के करंट अफेयर जो कि इम्पोर्टेंट होंगे स्टेट PCS के लिए, साथ ही साथ उत्तर प्रदेश का जो आरओ और एआरओ का पेपर है 1 अगस्त को, उसके लिए। इसी वजह से अपने करंट अफेयर थोड़ा लेट चल रहे हैं, जिसे कवर कर लिया जाएगा। आइए फिर शुरुआत करते हैं अपने आज के पहले प्रश्न के साथ। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने खराब मिलावटी सामान बेचने और फर्जी ऑफर देने को लेकर एक सौ चौरासी चीनी वेबसाइटों को बंद कर दिया है? देखो, भारत ने सबसे पहले चीन की कुल 59 ऐप को बैन किया था जून 2020 में, फिर सितंबर में 118 ऐप को, फिर नवंबर में 220 ऐप को। इसी तरह से किसी कई सारे स्टेप में इंडिया ने चाइना के कई सारे ऐप को बंद किया। इंडिया के साथ ही साथ पाकिस्तान, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया ने भी कई सारे ऐप को अपने वहाँ पे बैन किया। अब क्या है, कई सारे देश अब क्या कर रहे हैं, चीनी वेबसाइटों को बंद कर रहे हैं अपने वहाँ पे कि जो चाइना के वेबसाइट हैं वो वहाँ पे ओपन ही नहीं होंगे, क्योंकि ये लोग ख़राब सामान को उनके देशों में बेचने की कोशिश कर रहे हैं। ये देश है सऊदी अरब। सऊदी अरब ने एक सौ चौरासी चीनी वेबसाइटों को बैन कर दिया है, क्योंकि ये जो सामान का ऑर्डर इनको मिलता था उस पे या तो ये ख़राब सामान भेजते थे या फिर कोई मिलावटी सामान भेजते थे और गलत तरीके से ऑफ़र देके अपने सामान को बेचने की कोशिश की जा रही थी एक सौ चौरासी चीनी वेबसाइटों के द्वारा सऊदी अरब में। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुनाव आयोग ने किस राज्य में विधानसभा चुनाव से पहले राज्य के पुलिस महानिदेशक वीरेंद्र को तत्काल प्रभाव से हटाने का निर्देश दिया है? देखो, चुनाव स्टार्ट हो चुके हैं वेस्ट बंगाल में, ये 27 मार्च से ही स्टार्ट है। चूँकि ये वीडियो थोड़ा लेट चल रहा है इस वजह से ये क्वेश्चन आपको थोड़ा अटपटा लग रहा होगा, क्योंकि इलेक्शन से पहले ही पुलिस महानिदेशक को हटाने का आदेश दिया गया था चुनाव आयोग के द्वारा पश्चिम बंगाल के। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट है।
डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट है। वहाँ पे कई सारी घटनाएं हुई, हिंसक घटनाएं हुई इलेक्शन के दौरान, जिसको देखते हुए चुनाव आयोग ने वहाँ के जो महानिदेशक थे वीरेंद्र, उनको तत्काल प्रभाव से हटाने का निर्देश दिया है और नए महानिदेशक बनाए गए हैं पी नीरज नयन। और 27 मार्च से 29 अप्रैल तक कुल चार सॉरी पाँच चरणों में इलेक्शन होंगे वहाँ पे वेस्ट बंगाल में और 2 मई को ये पता चलेगा कि कौन सी पार्टी वहाँ पे विजयी हुई है। वहाँ पे डायरेक्ट जो तृणमूल कांग्रेस है, यानी कि ममता बनर्जी जो अभी तत्कालिक मुख्यमंत्री हैं वहाँ की, उनकी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी दोनों में सीधी टक्कर बताई जा रही है। यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध आध्यात्मिक संगठन ब्रह्म कुमारी की किस मुख्य प्रशासक का हाल ही में निधन हो गया? देखो क्या है कि कई सारे हमारे देश में संगठन है जो कि योगा ध्यान से संबंधित हैं और ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस बनाते हैं हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो एक विश्व प्रसिद्ध संगठन है, आध्यात्मिक संगठन है जो कि योगा ध्यान सिखाता है लोगों को और जीवन को कैसे स्मूथ चलाया जाए उस बारे में ये कार्य करते हैं और लोगों को अपने से जोड़ते हैं। इस संगठन का नाम था ब्रह्म कुमारी संगठन, ये अभी भी है। इसकी जो मुख्य प्रशासक थी जिनका नाम था दादी हृदय मोहिनी, इनका भी हाल ही में निधन हो गया। ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। देख लेते हैं कुछ और आध्यात्मिक संगठन भारत के। आर्ट ऑफ लिविंग जिसके फाउंडर श्री श्री रविशंकर हैं। ईशा फाउंडेशन, ईशा फाउंडेशन के जो फाउंडर हैं उनका नाम है जग्गी वासुदेव, जिन्हें सदगुरु के नाम से भी जाना जाता है। आर्ट ऑफ लिविंग का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। ये इंडिया के साथ ही साथ कुल 136 देशों में और अपना आध्यात्मिक संगठन ये चला रहे हैं। इंडिया में तो है ही है और इंडिया ही इसका हेडक्वार्टर भी है, लेकिन ये भारत के साथ ही साथ 136 अन्य देशों में भी काम कर रहा है। ये मतलब कि मेडिटेशन से रिलेटेड काम कर रहे हैं 136 अन्य देशों में भारत के साथ ही साथ। ईशा फाउंडेशन, इसका हेडक्वार्टर कोयम्बटूर तमिलनाडु में स्थित है, जिसके फाउंडर जग्गी वासुदेव हैं। इनको सदगुरु के नाम से भी जाना जाता है। और ब्रह्म कुमारी के फाउंडर जो थी उनका नाम दादी हृदय मोहिनी था, इनका भी हाल ही में निधन हो गया। आपने देखा होगा कि वाइट कलर जो कि शांति का प्रतीक होता है, उस तरीके से ये लोग साड़ी पहन के आती हैं और मेडिटेशन और जीवन जीने की कला से संबंधित कई सारी बातें आपको बताया जाता है। यहाँ पे ब्रह्म कुमारीज में जो वाइट कलर की साड़ी पहन के आती हैं वही ये होती हैं, मतलब कि वही ये संगठन है ब्रह्म कुमारीज का। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेस्ट क्रिकेट में दोहरा शतक लगाने वाले अफगानिस्तान के पहले बल्लेबाज कौन है, बन गए हैं? देखो, टेस्ट क्रिकेट में अफगानिस्तान की तरफ से अभी किसी ने भी दोहरा शतक नहीं लगाया था और पहले बल्लेबाज बन गए हैं हशमत उल्लाह शहीद, हशमतुल्लाह शहीदी। ऑप्शन बी करेक्ट है, हशमतुल्लाह शहीदी पहले बल्लेबाज हैं पाक अफगानिस्तान के जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट में दोहरा शतक बनाया है। इन्होंने जिम्बाब्वे के खिलाफ ये अपना दोहरा शतक बनाया है। अभी बांग्लादेश और जिम्बाब्वे का टेस्ट सीरीज चल रहा था मार्च के महीने में, उसी दौरान इन्होंने ये दोहरा शतक बनाया है। देखो, कुल आठ ऐसी कंट्रीज़ हैं जिनको ICC India International Council of Cricket ने टेस्ट खेलने का दर्जा दिया है। आठ में से छः कंट्रीज़ ऐसी हैं जिन्होंने अभी तक दोहरे शतक कोई ना कोई प्लेयर उन छः कंट्रीज़ के बना लिए थे। अब ये सातवीं कंट्री बन गई बांग्लादेश, सॉरी नहीं, बांग्लादेश को लेके टोटल छः कंट्रीज़ हुई जिनके कोई ना कोई प्लेयर ने दोहरा शतक बनाया है। लेकिन अभी भी दो कंट्रीज़ ऐसी हैं जिनके किसी भी प्लेयर ने दोहरा शतक नहीं बनाया है और आईसीसी ने उन्हें टेस्ट खेलने का दर्जा दिया हुआ है। अगर बात करें कि सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए हैं टेस्ट में, तो सब, टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज हैं ब्रायन लारा। इन्होंने 400 रन बनाया है अकेले दम पे और ये 400 रन ब्रायन लारा ने इंग्लैंड के खिलाफ बनाया है। और आपको पता ही है कि ब्रायन लारा ये वेस्ट इंडीज़ के खिलाड़ी हैं। भारत की तरफ से सबसे तेज तेरह शतक लगाने वाले प्लेयर हैं वीरेंद्र सहवाग। इन्होंने 278 गेंदों पे ही 300 रन बनाया था। यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अफ्रीकी देश के प्रधानमंत्री हामिद बकायोको का कैंसर के कारण छप्पन वर्ष की आयु में निधन हो गया? हामिद बकायोको ये आइवरी कोस्ट के प्रधानमंत्री थे और कैंसर की वजह से 56 ईयर में इनकी इनका निधन हो गया। आइवरी कोस्ट ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट का देश है और यमोस्क्रो यहाँ की राजधानी है। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने निम्न में से किस अमेरिकी दवा कंपनी की सिंगल डोज कोरोना वैक्सीन के आपातकालीन इस्तेमाल की मंजूरी दे दी है? देखो, अमेरिकी कंपनी जॉनसन एंड जॉनसन की कोरोना वैक्सीन की दवा को सिंगल डोज दवा है ये, और इसको WHO द्वारा आपातकालीन इस्तेमाल के लिए मंजूरी दे दी गई है। देखो, कई सारी दवाओं को अब WHO द्वारा वैक्सीनेशन के लिए आपातकालीन इस्तेमाल के लिए मंजूरी दे दी गई है। अगर हम बात करें पहली कौन सी दवा थी जो कोविड नाइन्टीन के लिए वैक्सीन थी जो मार्केट में आई, ये थी स्पुतनिक वी। हालांकि स्पुतनिक वी को WHO ने मान्यता नहीं दी थी। स्पुतनिक वी ये रशिया के द्वारा बनाई गई थी और रशिया ने ही इसका अपने यहाँ पे खुद इससे वैक्सीनेशन कराया था, जबकि इसे WHO की मान्यता नहीं प्राप्त हुई थी। हम अपने देश भारत की बात करते हैं तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने कोविशील्ड बनाया था और कोवैक्सीन भारत बायोटेक के द्वारा बनाया गया था। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ये पुणे में स्थित है और भारत बायोटेक जिसने कोवैक्सीन बनाया वो हैदराबाद में स्थित है। देखो जो कोविशील्ड है इसका सिर्फ manufacturing Serum Institute of India कर रहा है और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने उसका जो है जो फार्मूला रेडी किया है वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने रेडी किया है कोविशील्ड का, और मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। उसकी मैन्युफैक्चरिंग की ये शर्त है कि वो मैन्युफैक्चरिंग का कुछ परसेंटेज अपने इंडिया के लिए यूज़ करेगा और बाकी परसेंटेज जैसा ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा निर्देशित किया जाएगा वैसा करेगा सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। और जो कोवैक्सीन है भारत बायोटेक का, ये 100% मेड इन इंडिया वैक्सीन है। इसका फार्मूला भी इंडिया में रेडी किया गया है और इसकी मैन्युफैक्चरिंग भी इंडिया में ही करी जा रही है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया पूरे एशिया का सबसे बड़ा वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। और यूएस यूको में फाइज़र और मॉडर्ना वैक्सीन, फाइज़र और बायोएनटेक की मॉडर्ना वैक्सीन को क्या है, फाइज़र की मॉडर्ना वैक्सीन को वहाँ पे आपातकालीन इस्तेमाल के लिए वहाँ के गवर्नमेंट द्वारा मंजूरी दी गई है। तो फाइज़र और बायोएनटेक कंपनी, फाइज़र कंपनी आपकी ये अमेरिकन है और बायोएनटेक कंपनी ये जर्मन कंपनी है, दोनों ने मिलकर मॉडर्ना वैक्सीन बनाई है, मॉडर्ना नाम से वैक्सीन बनाई है जो कि कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन है। यूएस और यूके दोनों देशों में मॉडर्ना वैक्सीन से ही वैक्सीनेशन किया जा रहा है। हमारे देश में कोवैक्सीन और कोविशील्ड दोनों का इस्तेमाल किया जा रहा है वैक्सीनेशन के लिए। और रशिया में स्पुतनिक वी से वैक्सीनेशन किया गया जिसकी, जिसको मंजूरी नहीं मिली थी WHO के द्वारा। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, जापान और किस देश ने भूरे कोयले से हाइड्रोजन के उत्पादन की शुरुआत की है? देखो भूरे कोयला को पहले जान लेते हैं। कोयले के कई प्रकार होते हैं। कोयले में जितना अधिक परसेंटेज होता है वो उतना अच्छा कोयला माना जाता है। तो एंथ्रेसाइट, इसे हार्ड कोयला बोलते हैं, इसमें लगभग 97% कार्बन पाया जाता है। बिटुमिनस कोयला, इसमें लगभग 85% तक कार्बन पाया जाता है। सब बिटुमिनस में लगभग 45% तक कार्बन पाया जाता है। लिग्नाइट कोयला जो होता है इसे ही ब्राउन कोयला या भूरा कोयला भी बोलते हैं, इसमें लगभग 25 से 35% तक कार्बन पाया जाता है। इसी भूरे कोयले से जापान और ऑस्ट्रेलिया मिल करके हाइड्रोजन उत्पादन को शुरू किया है। तो भूरा कोयला क्या है? ये लिग्नाइट, आपने पढ़ा होगा, लिग्नाइट कोल को ही ब्राउन कोल भी बोलते हैं। यही भूरा कोयला है जिससे जापान और ऑस्ट्रेलिया मिलकर हाइड्रोजन उत्पादन शुरू कर रहे हैं।
हाइड्रोजन को आगे आने वाले समय में फ्यूल एनर्जी की तरह देखा जा रहा है, इसीलिए हाइड्रोजन का कॉमर्शियल उत्पादन के लिए अलग-अलग तरीके अपनाए जा रहे हैं विभिन्न देशों के द्वारा कि हाइड्रोजन का कॉमर्शियल उत्पादन किया जा सके, जिससे आगे आने वाले समय में हाइड्रोजन को फ्यूल की तरह इस्तेमाल किया जा सके। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस सरकार, किस राज्य की सरकार ने पिछले 10 वर्षों में सड़क के किनारे बसाए गए सभी धार्मिक स्थलों को निर्देश हटाने का निर्देश दिया है? उत्तर प्रदेश सरकार ने पिछले 10 वर्षों में सड़क के किनारे किसी भी धर्म का, वो हिंदू धर्म हो या फिर मुस्लिम धर्म हो, अगर उनके कोई जैसे मुस्लिम धर्म का मकबरा या फिर हिंदू धर्म का कोई मंदिर पिछले 10 वर्षों में सड़क के किनारे बसाया गया है तो उसे सरकार ने आदेश जारी किया है कि उसे सड़क के किनारे से हटा दिया जाए। 10 वर्ष के अगर पहले से वो वहाँ पे है तो अभी वो उसके लिए कोई आदेश नहीं आया है, लेकिन 10 वर्ष के अंदर अगर कोई मकबरा या कोई मस्जिद या फिर कोई मंदिर बसाया गया है सड़क के किनारे तो उसे उत्तर प्रदेश सरकार ने सड़क के किनारे से हटाने का निर्देश दिया है। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्विट्जरलैंड के बाद अब किस देश ने बुर्का पहनने पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है? देखो, मैंने जब क्वेश्चन कराया था स्विट्जरलैंड वाला तो उस समय मैंने बुर्का, नकाब और हिजाब को डिफ्रेंशिएट किया था। अभी वहाँ पे मैंने विथ फिगर डिफ्रेंशिएट किया था। अभी मैं आपको बस अपने मतलब बातों से ही समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो, बुरखा क्या होता है जिसमें मुंह ढक जाए, नकाब क्या होता है, बुरखा का दूसरा नाम ही नकाब है, यानी बुरखा या नकाब में पूरा मुंह ढक जाता है, सिर्फ आंखें दिखाई पड़ती हैं। लेकिन हिजाब क्या होता है, हिजाब में सर ढका जाता है, पूरा फेस और आंखें दिखती रहती हैं। तो जो भी कंट्री प्रतिबंध लगा रही है, कोई भी कंट्री ने नकाब और बुरखा पर ही प्रतिबंध लगाया है, हिजाब पे किसी भी कंट्री ने प्रतिबंध नहीं लगाया है। बुरखा पे ही कंट्री द्वारा प्रतिबंध लगाया जा रहा है, कोई हिजाब पे प्रतिबंध नहीं लगाया जा रहा है। हिजाब मुस्लिम धर्म का एक पहनावा है जिसमें महिलाएं अपने सर को पूरे ब्लैक कलर के कपड़े से ढकती हैं। बुरखा में क्या होता है कि पहचान छिप जाती है, सिर्फ आंखें दिखाई पड़ती हैं, पूरा फेस ढका होता है। इसीलिए कई सारी कंट्रियों द्वारा बुरखा पहनने पर प्रतिबंध लगाया गया है। देखो, अभी कुछ दिनों पहले मैंने आपको क्वेश्चन कराया, स्विट्ज़रलैंड ने लगाया था, अब श्रीलंका ने भी बुरखा और नकाब पहनने पर अपने यहाँ पे प्रतिबंध लगा दिया है। और यूरोपियन कंट्री जिसने सबसे पहले बैन लगाया बुरखा पहनने पर या फिर नकाब पहनने पे, वो फ्रांस थी। और स्विट्ज़रलैंड सबसे लेटेस्ट यूरोपियन कंट्री है जिसने कि बुरखा या नकाब पहनने पर प्रतिबंध लगाया है। इसके अलावा Austria, Belgium, Bulgaria, Denmark, China, कई सारे देशों में बुरखा या नकाब पहनने पर प्रतिबंध है। अभी श्रीलंका ने भी बुरखा या नकाब पहनने पर अपने वहाँ पे प्रतिबंध लगा दिया है। हमारे देश भारत में ना ही बुरखा ना ही नकाब, किसी पे कोई प्रतिबंध अभी तक नहीं है। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन है, झारखंड कैबिनेट ने स्थानीय लोगों के लिए निजी क्षेत्र की इकाइयों में कितना प्रतिशत नौकरियों में आरक्षित किया है? देखो, 75% आरक्षित किया गया है झारखंड के द्वारा। इससे ठीक पहले, कुछ दिनों पहले ही ये क्वेश्चन भी मैंने आपको कराया था कि झारखंड के अलावा हरियाणा सरकार ने भी अपने वहाँ की नौकरियों में 75% रिजर्व किया है वहाँ के लोकल के लिए। ये बात की जा रही है सिर्फ और सिर्फ जो प्राइवेट नौकरियां हैं, निजी क्षेत्र इकाई की नौकरियां हैं, उनसे संबंधित। गवर्नमेंट की नौकरियों में ऐसा कोई रिजर्वेशन गवर्नमेंट के द्वारा नहीं दिया जा सकता है, प्राइवेट सेक्टर में ऐसा किया जाता है। तो 75% रिजर्व कर दिया गया है वहाँ के लोकलाइट्स के लिए झारखंड के। तो ऐसी दूसरी ये सरकार हो गई जिसने 75% अपने स्टेट के लिए रिजर्व किया है वहाँ की निजी निजी क्षेत्र की नौकरियों में। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा क्रिकेटर भारतीय कौन सा भारतीय क्रिकेटर अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में 3000 रन बनाने वाला दुनिया का पहला खिलाड़ी बन गया है? देखो, जब अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी की बात होगी तो इसमें आईपीएल शामिल नहीं होगा, इसमें सिर्फ और सिर्फ जो आईसीसी द्वारा आयोजित किया जाता है वो शामिल किया जाएगा। virat kohali ऐसे पहले क्रिकेटर हैं पूरे विश्व के जिन्होंने आईसीसी द्वारा आयोजित अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी में 3000 रन पूरे कर लिए हैं। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पुरस्कार से सम्मानित जाने माने चित्रकार लक्ष्मण पाई का निधन पंचानबे वर्ष की आयु में हो गया है? नाम आपको याद रखना है लक्ष्मण पाई। लक्ष्मण पाई किस क्षेत्र से संबंधित हैं? ये चित्रकला क्षेत्र से संबंधित हैं। इन्हें कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया था? लक्ष्मण पाई को दिया गया था पुरस्कार पद्म भूषण। ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा ए। देखो, सबसे बड़ा पुरस्कार भारत में होता है भारत रत्न, दूसरे नंबर पे होता है पद्म विभूषण, तीसरे नंबर पे होता है पद्म भूषण और चौथे नंबर पे होता है पद्मश्री। यानी भारत रत्न भारत का सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड है। फिर पद्म श्रेणी के तीन अवार्ड होते हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। इनको जो पद्म श्रेणी का दूसरे नंबर का अवार्ड है पद्म भूषण और ओवरऑल तीसरे नंबर का अवार्ड है पद्म भूषण, वो प्रदान किया गया था। और ये गोवा से बिलोंग करते हैं। इनका भी पंचानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया। यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है सी एस I R और एन आई ओ, मतलब कि सी एस I R की एक संस्था है, Council of Scientific and Industrial Research, full form होता है सी एस I R. इसकी एक संस्था है एन आई ओ। एन आई ओ क्या है? नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशियनोलॉ ओशियनोग्राफी, मतलब जिसमें कि समुद्र विज्ञान की ये शाखा है, इसमें समुद्र से संबंधित अध्ययन को किया जाता है। सी एस I R का जो शाखा है एनआईओ ने एकल कोशिका यानी सिंगल सेल वाले जीवों में जीनोम मैपिंग का संचालन करने के लिए 90 दिवसीय वैज्ञानिक क्रूज मिशन का आयोजन कहाँ किया है? देखो, जीनोम मैपिंग के द्वारा ये उस किसी भी जो सिंगल सेल होता है उसके जो न्यूट्रिटिव पार्ट होते हैं उनका पता लगाएंगे। इससे क्या होगा कि जो फ्यूचर के फूड हैं, आप देख रहे होंगे कि फ्यूचर में मछलियों का पालन, इन सबको गवर्नमेंट के द्वारा बढ़ावा दिया जा रहा है, क्योंकि क्या है कि गवर्नमेंट ऐसा सोच रही है आगे आने वाले समय में ज़मीन पे खेती करना आसान नहीं होगा पॉपुलेशन बढ़ने के साथ ही साथ। ये पूरे विश्व की सरकारों द्वारा सोचा जा रहा है, तो वो समुद्र में खेती करने की ओर अग्रसित हो रहे हैं। तो उसी सबके लिए जीनोम मैपिंग के द्वारा जो फ्यूचर के न्यूट्रिटिव पार्ट हैं उनको खोजने के लिए ही C S I R N I O ने 90 दिवसीय वैज्ञानिक क्रूज मिशन का आयोजन हिंद महासागर में किया है। आपको पता होगा लेमिनेरिया हाईली प्रोटीनियस डाइट होती है, ये समुद्र का एक सिंगल सेल एल्गी है और इसे जो है खाने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है कई सारे पार्ट में हमारे देश में भी। लेमिनेरिया के बारे में, सॉरी लेमिनेरिया ये सिंगल सेल प्रोटीन नहीं है, इसमें पाया जाता है आयोडीन। और स्पाइरुलिना ये सिंगल सेल प्रोटीन है जो कि जब कोई स्पेस में किसी काम के लिए जाता है तो स्पाइरुलिना को लेके जाते हैं, क्योंकि स्पाइरुलिना हाईली प्रोटीनियस डाइट होता है और इसे खा के वहाँ पे कई दिनों तक रहा जा सकता है। तो स्पाइरुलिना प्रोटीनियस डाइट, लेमिनेरिया इसमें आयोडीन पाया जाता है। इसी तरीके की खोज करने के लिए central council of council of scientific and industrial research की शाखा नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशियनोग्राफी ने हिंद महासागर में 90 दिवसीय क्रूज मिशन का आयोजन किया है। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में कौन सा देश भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदारी है? देखो, अभी भी भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार चीन ही है, यानी चाइना भारत में सबसे ज़्यादा सामानों का सामानों को क्या करता है, एक्सपोर्ट करता है भारत के लिए। दूसरे नंबर पे यूएस है और तीसरे नंबर पे यूएई है। देखो, चाइना के साथ हमारे बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट हुए, हमने सैकड़ों चीनी ऐप को बैन किया, कई सारे चाइना के निवेश को प्रतिबंध किया, जो कई सारी कंपनियां हमारे चाइना में आ रही थी काम करने के लिए उनको प्रतिबंधित किया गया। आपको पता होगा कि पहले जो आईपीएल था उसका फ्रेंचाइजी किसी चाइनीज़ कंपनी ने लिया था, लेकिन फिर उसे कैंसिल करके इंडियन कंपनी को वो दिया गया था। देखो, कई सारे प्रतिबंध के बाद बावजूद भी चाइना अभी भी भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदारी बना हुआ है। तो आप सोच सकते हो कितना ज़्यादा चाइना से हमारा व्यापार था, और ये सब ट्रेड डेफिसिट ही था, क्योंकि हम चाइना से सामान मंगाते ज़्यादा थे, वहाँ पे सामान देते कम थे। तो ये इसी को ट्रेड डेफिसिट कहते हैं। जैसे हम 100 बिलियन का साल में सामान मंगा रहे हैं और 50 बिलियन दे रहे हैं, तो हमारा ट्रेड डेफिसिट चाइना के साथ 50 बिलियन का था। मतलब ये एक एग्जांपल है, कितना है अभी एग्जैक्ट डेटा मुझे ध्यान नहीं है, ना ही मैंने नोट डाउन किया है आपको बताने के उद्देश्य से। तो आप ये समझ लो कि चाइना के साथ हमारा सबसे ज़्यादा ट्रेड डेफिसिट भी है, चाइना के साथ ही हमारा सबसे ज़्यादा व्यापार भी था।
अभी भी वो है। बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट के बाद, सैकड़ों चीनी ऐप बंद करने के बाद, निवेश में प्रतिबंध लगाने के बाद भी चाइना अभी भी पहले नंबर पे बना हुआ है हमारा सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार। दूसरे नंबर पे है अमेरिका, तीसरे नंबर पे है यूएई, यूनाइटेड अरब अमीरात। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संगठन ने कहा है कि 2020 में भारत के जो लॉकडाउन लगा था उसमें दो सौ सैंतालीस मिलियन बच्चे प्रभावित हुए? देखो, इसको कहा है यूनिसेफ ने, यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई जिसमें बताया गया कि पूरे विश्व में लगभग 888 मिलियन बच्चे प्रभावित हुए लॉकडाउन से, और जिसमें कि भारत के कुल दो सौ सैंतालीस मिलियन बच्चे प्रभावित हुए इस दौरान। तो आपको डेटा याद रखना है, भारत का दो सौ सैंतालीस मिलियन बच्चे प्रभावित हुए लॉकडाउन से, वो स्कूल नहीं जा सके, उनको न्यूट्री न्यूट्रिशन उतना प्रॉपर तरीके से नहीं मिला जितना मिलना चाहिए। ये सारा डेटा जारी किया गया यूनिसेफ के द्वारा। यूनिसेफ का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क अमेरिका में और हेनरिटा एच फोर इसके प्रेसिडेंट हैं। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने भारतीय सेना के साथ सेना के कर्मियों को विशेष वेतन खाते प्रदान करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? कोटक महिंद्रा बैंक ने सेना के जो रिटायर्ड कर्मचारी हैं उनके लिए या फिर जो अभी भी सेना में कार्यरत हैं उनके लिए जो सैलराइड अकाउंट होता है उसके लिए एक विशेष खाते प्रदान करने के लिए समझौता किया है सेना से। क्या है इस खाते में कि ये जीरो बैलेंस अकाउंट होगा, इसमें कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा कोटक महिंद्रा के द्वारा, और सैलरी को सेना के जो रिटायर्ड फौजी हैं उनके पास या फिर जो अभी भी कार्यरत हैं हमारे सेना के जवान उनके लिए zero account, zero balance account जो कि सैलरीड अकाउंट होगा ओपन करेगा कोटक महिंद्रा बैंक, और इसमें चार प्रतिशत तक पूरे साल के दौरान ब्याज भी देने की सुविधा देगा कोटक महिंद्रा बैंक। कोटक महिंद्रा बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई में है और उदय कोटक इसके फाउंडर हैं। ये प्राइवेट सेक्टर का बैंक है हमारे देश का। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है फूड वेस्ट इंडेक्स, मतलब कि जो खाना खराब हुआ उसकी एक रिपोर्ट जारी की गई 2021 में। पूरे साल के दौरान 2019 में जो पूरे साल के दौरान खाना खराब हुआ, फूड खराब हुए, उसकी उसकी एक रिपोर्ट जारी की गई फूड वेस्ट इंडेक्स 2021 के नाम से, और इस इंडेक्स को दो लोगों ने मिलकर जारी किया है, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम और waste and resource action programme, W RAP जिसको बोलते हैं। वेस्ट मतलब ख़राब होना, रिसोर्स एक्शन प्रोग्राम, पहला और दूसरा, इन दोनों संगठनों ने मिलकर इस रिपोर्ट को जारी किया। रिपोर्ट का क्या नाम है?
रिपोर्ट का नाम है food waste index report. Report के बारे में आपको पहले भी मैंने पढ़ाया है कि इस इस रिपोर्ट में ये था कि पूरे विश्व में लगभग 17% खाना बर्बाद हुआ। वहाँ पे मैंने आपसे ये क्वेश्चन पूछा था कि पूरे विश्व में 2019 के दौरान कुल कितना खाना बर्बाद हुआ फूड वेस्ट इंडेक्स रिपोर्ट 2021 के अनुसार, तो 931 मिलियन टन खाना पूरा बर्बाद हुआ। देखो शादी होती है तो काफ़ी काफ़ी खाना क्या होता है, बच जाता है, उसे लोग फेंक देते हैं। तो इस तरीके से ये रिपोर्ट बनाई गई कि कितना खाना बर्बाद हुआ पूरे विश्व में 2019 के दौरान। तो 931 मिलियन टन खाना बर्बाद हुआ। अगर इसे परसेंटेज में कन्वर्ट करें तो कुल टोटल 17% खाना पूरे विश्व में बर्बाद हुआ। और अगर पूरे साल के दौरान पर पर्सन देखा जाए तो 74 किलो पर पर्सन खाना पूरे साल के दौरान बर्बाद हुआ। और हमारे इंडिया में लगभग 50 किलो पर पर्सन पर ईयर खाना बर्बाद होता है। ये फिगर जारी किया गया यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम और waste and resource action programme के द्वारा। एक चार्ट के भी मैंने इसके लिए रखा है आपको, तो दिखाता हूँ आपको चार्ट क्या बोलता है। देखो इस चार्ट को, ये same food waste index report 2021 से रिलेटेड चार्ट है। इसमें देखो यहाँ पे एस्टिमेट क्या किया गया, एस्टिमेट ये किया गया है कि लगभग 931 मिलियन टन खाना बर्बाद हुआ पूरे साल के दौरान। ये आप देख सकते हो, यहाँ पे मैं हटा देता हूँ, अब आप समझ लो 931 मिलियन टन पूरे साल के दौरान 2019 में खाना बर्बाद हुआ। और पूरे साल के दौरान सबसे ज़्यादा खाना बर्बाद किया गया चाइना के द्वारा 91.6 मिलियन टन, और इंडिया ने 68.7 मिलियन टन खाने को बर्बाद किया। और अमेरिका ने न, अब आप देख सकते हो कि अमेरिका और इंडिया में ही कितना ज़्यादा गैप हो जा रहा है। तो मतलब दूसरे स्थान पे है खाना बर्बाद करने में हमारा देश इंडिया, पहले स्थान पे है चाइना, दूसरे सॉरी थर्ड स्थान पे है अमेरिका और चौथे स्थान पे है जापान, जो पूरे साल के दौरान सबसे ज़्यादा खाना बर्बाद करते हैं। ये आप लिस्ट इसको वीडियो को पॉज करके पूरा देख सकते हो। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूम कर लेते हैं थोड़ा, फिर देखते हैं ईरानी बंदरगाह के प्रति भारत के सामरिक महत्व को दर्शाने के लिए अब तक का पहला चारबाह दिवस कब मनाया गया। देखो एक पोर्ट भारत ने बनाया ईरान में, उस पोर्ट की मदद से भारत अब बिना पाकिस्तान के सहारे ही सेंट्रल एशिया के साथ व्यापार कर सकेगा। और इसको कई बार मैंने आपको मैप के साथ भी समझाया है कि जो चारबाहा पोर्ट है इसका ऐसा सामरिक महत्व, सामरिक महत्व मतलब होता है कि भौगोलिक महत्व इसका ऐसा है कि अब भारत सीधे सीधे समुद्र के रास्ते ईरान पहुंचेगा और फिर ईरान के थ्रू वो पूरे सेंट्रल एशिया के साथ व्यापार कर सकता है। पहले क्या था कि भारत को सेंट्रल एशिया के साथ व्यापार करने में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ सहयोग मांगना पड़ता था और हमारे रिलेशंस पाकिस्तान के साथ उतने अच्छे नहीं हैं। तो इस वजह से भारत ने अपने पूरा इन्वेस्ट करके ईरान में चारबाह पोर्ट का निर्माण किया और इसी के सामरिक महत्व को दर्शाने के लिए प्रत्येक वर्ष 4 मार्च को चारबाह दिवस मनाने का फैसला किया गया है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश को भारत ने 1000 मैट्रिक टन चावल और 1 लाख हाइड्रो हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन की गोली अनस INS Indian naval ship Jalashwa में सूखा से राहत के रूप में भेजा है? देखो क्वेश्चन ये है कि भारत ने चावल और हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन की गोली किस देश को भेजी है जिस देश में अभी सूखा पड़ा हुआ है? ये देश है मेडागास्कर। मेडागास्कर पूरे विश्व का दूसरा सबसे बड़ा आइलैंड है। आइलैंड मतलब ऐसे देश जो चारों तरफ से पानी से घिरे होते हैं उन्हें आइलैंड बोलते हैं। और पूरे विश्व का सबसे बड़ा आइलैंड है कौन सा? ग्रीनलैंड। और दूसरे नंबर का है मेडागास्कर। तो मेडागास्कर में अभी क्या है, सूखा पड़ा हुआ है। सूखा देखो कई तरीके से होता है। अगर समुद्र के चारों तरफ है कोई देश, अब क्या है कि समुद्र में खारा पानी होता है, तो खारे पानी की वजह से भी वो पानी ना ही पीने योग्य होता है ना ही सिंचाई योग्य होता है, तो उसे भी एक सूखा का रूप ही मानते हैं। तो मेडागास्कर में अभी खारे पानी की वजह से वहाँ पे सूखा का जो दूसरा प्रारूप मैंने आपको बताया वो पड़ा हुआ है। उसकी मदद के लिए हमारे देश भारत ने 1000 मैट्रिक टन चावल और 1 लाख हाइड्रो हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन की गोलियां भी भेजी हैं मेडागास्कर में। अच्छा देखो यहाँ पे एक चीज़ आपको और ध्यान रखना है कि किस शिप से भेजा गया है, तो आईएनएस जलस्व जिस शिप का नाम है वो लेके गया हुआ है मेडागास्कर में ये सूखा राहत सामग्री हमारे भारत की तरफ से। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बीमा कंपनी ने प्राकृतिक आपदाओं के खिलाफ वित्तीय संस्थाओं को बीमा कवरेज प्रदान करने के लिए एक अनूठी योजना, इस योजना का क्या नाम है, बिजनेस किस्त सुरक्षा लॉन्च की है। देखो जो प्राकृतिक आपदा आती है जैसे सूखा, बाढ़, राह, सूखा पड़ जाना या फिर बाढ़ आ जाना या फिर भूकंप आ जाना, इस तरीके के जो भी प्राकृतिक आपदाएं हैं उनके लिए बिजनेस किस्त सुरक्षा नाम से अनोखा बीमा कवरेज प्रदान करेगा कौन? H D F C Ergo General Insurance. Option B correct हो जाएगा। एच डी एफ सी हमारे देश का सबसे बड़ा प्राइवेट सेक्टर का बैंक है और इसी की एक सब्सिडरी कंपनी है जो कि इंश्योरेंस का काम करती है, H D F C Ergo General Insurance. ये बीमा बिजनेस किस्त सुरक्षा में प्राकृतिक आपदाओं के खिलाफ भी बीमा कवरेज प्रदान करेगी। मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन।
संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद की सलाहकार समिति के अध्यक्ष कौन बने हैं? पहले अध्यक्ष। देखो, सलाहकार समिति के जो पहले अध्यक्ष बने हैं इनका नाम है Ajay Malhotra. Option D correct हो जाएगा। United Nation Human Right Commission, इसका जो हेडक्वार्टर है ये जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में है। देखो, जो United Nation Human Right Commission यानी कि संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार है, इसके प्रेसिडेंट ऑस्कर हैं, ऑस्कर मुनिंडा इनका नाम है। लेकिन इसकी एक समिति है, कौन सी समिति है? सलाहकार समिति। सलाहकार समिति के अध्यक्ष बने हैं अजय मल्होत्रा। और आपको पता ही होगा कि अभी पिछले वर्ष ही WHO के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के चेयरमैन के रूप में हमारे देश के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, उन्होंने एग्जीक्यूटिव बोर्ड के चेयरमैन के रूप में कार्यभार संभाला है। देखो, WHO के चेयरमैन नहीं है ये, कई सारी समितियां होती हैं किसी भी संगठन में, उसी में से एक संगठन है एग्जीक्यूटिव बोर्ड का, जो कि WHO का ही संगठन है, उसके चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह हमारे देश के, जो कि स्वास्थ्य मंत्री हैं। ठीक उसी तरीके से संयुक्त राष्ट्र का जो मानवाधिकार परिषद है उसके अध्यक्ष तो ऑस्कर मुनिंडा हैं, लेकिन उसकी एक समिति है सलाहकार समिति। सलाहकार समिति के अध्यक्ष बनाए गए हैं अजय मल्होत्रा, और ये पहले भारतीय हैं जो कि सलाहकार समिति के अध्यक्ष बनाए गए हैं मानवाधिकार परिषद की सलाहकार समिति के। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। मिलते हैं नए Current Affairs के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Keep study on learningbook. Thank you for watching this.